विद्यार्थियों, इतिहास की कक्षा में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर इकबाल से आचार्य इतिहास भाग राजकीय महाविद्यालय झालावाड़। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ मुगल साम्राज्य की स्थापना में बाबर का क्या योगदान रहा। बाबर का शासनकाल भारत में 1526 से 1530 ईस्वी तक रहा। जहाँ तक बाबर के प्रारंभिक जीवन की बात है तो बाबर जो है भारत में मुगल साम्राज्य का संस्थापक माना जाता है। अनेक इतिहासकारों का मानना है कि वे संपूर्ण मुगलकालीन इतिहास के अधिकतम आकर्षक व्यक्तियों में से एक है। इतिहासकार लेनपुल के मतानुसार बाबर का इतिहास में स्थायी महत्व उसकी भारतीय विजयों पर निर्भर है, किंतु भारत विजय से पहले बाबर ने अपने जीवन के अधिकांश वर्षों को बाहर व्यक्ति व्यतीत किया था। बाबर के जीवन के ये वर्ष कम आकर्षक नहीं कहे जा सकते हैं। ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर का जन्म 14 फरवरी चौदह ईस्वी को फरगना में हुआ था। उसके पिता उमर शेख मिर्ज़ा तैमूर के वंशज थे और उसकी माता कुतलुक निगार खानम चंगेज खां की वंशज थी। इस प्रकार उसमें मंगोलों की क्रूरता एवं तुर्कों की योग्यता तथा साहस का समन्वय था। इन गुणों के कारण तथा इसके अलावा उसमें ईरानियों की विनीत शिष्टता भी थी, जो पालन पोषण के कारण उपलब्ध हुई थी। 8 जून चौदह सौ चौरानवे ईस्वी को कबूतरों की उड़ान का मजा लेते समय मकान की छत से गिर जाने के कारण बाबर के पिता की मृत्यु हो गई। अपने पिता की आकस्मिक मृत्यु के बाद 11 वर्ष 4 महीने की अल्प आयु में वह फरगना की गद्दी पर बैठा। फरगना का स्वतंत्र शासक बनने के बाद उसने ये अनुभव किया कि उसके रास्ते में अनेक बाधाएँ हैं। उन दिनों उसके दो शत्रु फरगना पर दो विभिन्न दिशाओं से आक्रमण कर रहे थे। विद्यार्थियों, बाबर ने अपनी दादी एशान दौलत बेगम की सहायता से अपना राज्य अभिषेक करवाया और अपने राज्य में सुव्यवस्था स्थापित करने का प्रयास किया। बाबर बहुत महत्वाकांक्षी था। वह तैमूर की राजधानी समरकंद पर अधिकार करना चाहता था। इसी प्रकार आगे बढ़ते हुए बाबर ने काबुल पर अधिकार कर लिया। भारत पर विजय से पहले वे बारह वर्ष तक काबुल का शासक रहा। बाबर के बुरे दिनों ने उसे शुरू से ही सहिष्णुता, धीरज, संयम, साहस व मृत्यु से निडरता आदि के महान गुणों का अभ्यास करा दिया था। इन गुणों से परिपूर्ण होने के बाद बाबर ने भारत पर आक्रमण करने की योजना बनाई। बाबर के जीवन में उसके भारतीय अभियानों का महत्वपूर्ण स्थान है। प्रसिद्ध इतिहासकार लेनपुल ने उचित ही लिखा है कि बाबर मध्य एशिया तथा भारत, लुटेरों के झुंडों तथा सामाजिक शासन व्यवस्था और तैमूर तथा अकबर को जोड़ने वाली कड़ी है।
अब मैं आपको बताना चाहूँगी कि बाबर ने भारत पर आक्रमण की शुरुआत कब की और उसके कितने आक्रमण हुए। तो बाबर को भारत विजय की वास्तविक प्रेरणा अपने एक अमीर से मिली, जिसने कहा कि इसलिए आगे बढ़िए और संसार के सर्वश्रेष्ठ देश पर अधिकार कर लीजिए। सिंधु के उस पार एक साम्राज्य की स्थापना कीजिए जिसके लिए आपके पूर्वज मार्ग दिखा गए हैं। भारत पर पहला आक्रमण बाबर का हुआ था 1519 ईस्वी में और अपने इस प्रारंभिक आक्रमण में उसने, जो कि 7 जनवरी 1519 ईस्वी को हुआ था, बाजौर का किला जीत लिया। फरवरी 1519 ईस्वी में उसने बिना किसी प्रतिरोध के भेरा पर अधिकार कर लिया। कुछ दिन बाद वे का, वह काबुल वापस लौट गया और उसके जो गवर्नर था हिंदू बेग, उसको भारतीयों ने भारत से बाहर भगा दिया। इस प्रकार बाबर का पहला आक्रमण स्थायी नहीं हो सका। उसका दूसरा आक्रमण 1519 ईस्वी के अंत में हुआ और उसने यूसुफजई अफगानों के विरुद्ध अभियान किया, लेकिन पेशावर पहुँचने से पहले उसे ये सूचना मिली कि उसके जो है एक प्रतिद्वंदी या उसका विरोधी शासक बदख्शां की ओर बढ़ रहा है, अतः बाबर वापस काबुल लौट गया। बाबर का तीसरा आक्रमण 1520 ईस्वी में हुआ। बाबर बाजौर भेरा होता हुआ सियालकोट तक जा पहुँचा। इस अभियान में भी उसे बीच में लौटना पड़ा। उसका चौथा आक्रमण जनवरी 1524 ईस्वी में हुआ। लाहौर में सुल्तान की अफगान सेनाओं ने उसका सामना किया, लेकिन वह पराजित हुई। चार दिन बाद वह दीपालपुर पहुँचा, जहाँ दौलत खां ने बाबर से भेंट की। बाबर ने पंजाब के जीते हुए प्रदेशों में अपने अधिकारी नियुक्त किए और स्वयं काबुल लौट गया। बाबर का पांचवा आक्रमण हुआ था दौलत खां के विद्रोह की सूचना मिलने के बाद, और दिसंबर 1525 ईस्वी में उसने आक्रमण ये किया। 15 जनवरी 1526 ईस्वी को बाबर ने मिलवट का किला घेर लिया। दौलत खां ने विपरीत परिस्थितियों में आत्मसमर्पण कर दिया। बाबर की इस सफलता से प्रोत्साहित होकर इब्राहिम लोदी के जो असंतुष्ट असंतुष्ट अमीर थे, उन्होंने बाबर के प्रति अपनी शुभकामनाएँ प्रकट की, अपने दूत भेजे और अन्य अमीरों ने भी अधीनता स्वीकार करने के प्रस्ताव भेजे। इन अनुकूल परिस्थितियों को देखते हुए विद्यार्थियों, बाबर ने अब आगे बढ़ने का निश्चय किया। बाबर का अब दूसरा कदम था इब्राहिम लोदी के खिलाफ। परिणामतः पानीपत के युद्ध का श्री गणेश हुआ। पानीपत का जो प्रथम युद्ध है वह 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में लड़ा गया। पंजाब को अधीन करके बाबर जब दिल्ली की ओर रवाना हुआ तो इब्राहिम लोदी ने भी एक विशाल सेना तैयार की। बाबर अपने साथ बारह हजार सैनिक लाया था, ये विवरण उसने अपनी आत्मकथा में दिया है। लेकिन पंजाब को जीतने के बाद बहुत से भारतीय धन के लालच में उसकी सेना में शामिल हो गए थे। अतः जब बाबर युद्ध क्षेत्र में पहुँचा तो उसके सैनिकों की संख्या पच्चीस हज़ार हो गई थी। डॉक्टर ए एल श्रीवास्तव लिखते हैं कि उसकी सेना पच्चीस हज़ार के लगभग होगी। वहीं इब्राहिम लोदी को, इब्राहिम लोदी के सैनिकों की संख्या पचास हज़ार के लगभग थी। बाबर के मैदान में, पानीपत के मैदान में 12 अप्रैल को बाबर ने अपना मोर्चा जमाया, किंतु युद्ध की शुरुआत कई दिनों तक नहीं हुई। 20 अप्रैल की रात को बाबर ने अपने चार हज़ार, चार पाँच हज़ार सैनिकों को आक्रमण करने के लिए भेजा, किंतु उसे सफलता नहीं मिल पाई। इक्कीस अप्रैल को सुबह दोनों पक्षों के मध्य पानीपत का युद्ध छिड़ गया। यह युद्ध दो विपरीत युद्ध पद्धतियों के बीच था। एक और तो साहस और वैज्ञानिक युद्ध के कुछ साधन थे, दूसरी ओर मध्यकालीन ढंग के सैनिकों की भीड़ थी जो भालों और धनुष बाणों से सुसज्जित थी और जो मूर्खतापूर्ण तथा अव्यवस्थित ढंग से जमा की गई थी। दोपहर तक युद्ध चलता रहा। बाबर की उत्कृष्ट युद्ध व्यवस्था तथा सैन्य संचालन ने उसे युद्ध में सफलता दिलाई। इब्राहिम के पंद्रह हजार सैनिक मारे गए और सुल्तान स्वयं वीरगति को प्राप्त हुआ। बाबर ने स्वयं अपनी आत्मकथा तुजुक बाबरी में लिखा है कि शायद ही कोई युद्ध इस प्रकार लड़ा गया हो, इस प्रकार शत्रु का पीछा किया गया हो और इतनी जल्दी जीत हुई हो। जब युद्ध समाप्त हुआ, सूर्य आकाश में बढ़ चुका था और मध्याह्न तक लड़ाई चलती रही थी। अंत में शत्रु दल जो है छिन्न भिन्न हो गया और खदेड़ दिया गया और बाबर के योद्धा विजयी हुए। बाबर की सफलता जो मिली तो उसके पहले हम अब चर्चा हमने की है, उसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगी कि बाबर ने भारत पर आक्रमण क्यों किया, यानी बाबर के भारत पर आक्रमण के कारण क्या थे। तो सबसे पहला कारण तो ये था कि बाबर बहुत महत्वाकांक्षी था। पानीपत का युद्ध बाबर की महत्वाकांक्षाओं की अभिव्यक्ति था। वह महत्वाकांक्षी, साहसी और विपत्तियों से जूझने वाला व्यक्ति था। तैमूर एवं चंगेज खां से वे प्रेरणा प्राप्त करता था। उसका एकमात्र उद्देश्य एवं आदर्श था विजय। दूसरा जो प्रमुख कारण था वह ये था कि काबुल का राज्य पर्याप्त नहीं होना।
1504 ईस्वी में बाबर ने काबुल पर अधिकार किया और 1526 ईस्वी तक काबुल उसके अधिकार में रहा। पहली बात तो ये कि काबुल एक छोटा प्रदेश था और इस पर भी उसके कई भाग जागीर में दे दिए गए थे और अपने छोटे भाई जहांगीर को उसने गजनी और उसके आसपास के प्रदेश अपने अन्य मिर्जा सरदारों को जागीर के रूप में प्रदान कर दिए। इसका परिणाम ये निकला कि बाबर के पास एक छोटा सा राज्य रह गया था। अतः अपने साम्राज्य को विस्तृत करने की दृष्टि से उसने भारत पर आक्रमण करने का इरादा किया था। एक अन्य कारण था कि भारत पर अधिकार करना वह अपना पैतृक अधिकार समझता था। वह चूँकि तैमूर का वंशज था, जिसने तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था तुगलक वंश के काल में, उसके प्रतिनिधि खिज्र खान ने अपने साथियों सहित दिल्ली पर 40 वर्ष तक अधिकार किया था, शासन किया था। अतः बाबर भारत पर अपना पैतृक अधिकार समझता था। बाबर अपनी आत्मकथा में लिखता है कि इसे प्राप्त करना वह उतना ही जरूरी समझता था जिस प्रकार की वह समरकंद को लेना समझता था। बाबर के भारत पर आक्रमण का एक और कारण था बाबर की साम्राज्य प्रसार की नीति। बाबर ने फरगना का शासक बनने के बाद अपने राज्य विस्तार के लिए उत्तर पश्चिम की ओर आक्रमण किए, किंतु उसने अनुभव किया कि वह इस दिशा में सफल नहीं हो सकेगा। तब वह दक्षिण पूर्व की ओर मुड़ा। काबुल व कंधार पर उसका अधिकार हो गया। अब वह काबुल को केंद्र बनाकर भारत की ओर बढ़ने के लिए अधीर हो गया। इसके बाद एक अन्य जो महत्वपूर्ण कारण था वह था भारत की तत्कालीन राजनीतिक अव्यवस्था, जिसका उल्लेख मैंने अपने पिछले वीडियो में किया था कि जब बाबर काबुल के में अपनी सैन्य शक्ति को मजबूत कर रहा था, उस समय दिल्ली का राज्य इब्राहिम लोदी के नेतृत्व में दिन ब दिन दयनीय दशा की ओर बढ़ रहा था। सोलहवीं शताब्दी के प्रारंभिक दशकों में भारत की राजनीतिक राजनीतिक स्थिति डावाडोल थी। भारत छोटे-छोटे आपस में लड़ने झगड़ने वाले राज्यों का समूह मात्र रह गया था। इन राज्यों के बीच एकता का अभाव था। देश में विकेंद्रीकरण की शक्तियाँ तीव्र और सशक्त हो गई थीं। एक शक्तिशाली केंद्रीय सत्ता के अभाव में ये राज्य विदेशी आक्रमणों से देश की रक्षा करने में असमर्थ थे। बाबर को ये सब बातें मालूम थीं। अतः तत्कालीन राजनीतिक अव्यवस्थाओं ने भी बाबर को भारत पर आक्रमण करने का सुनहरा मौका प्रदान किया। इसके अलावा एक अन्य प्रमुख कारण था कि भारतीय रियासतों के प्रधानों द्वारा बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित करना। इस समय तुर्क अफगान साम्राज्य अपनी आखिरी साँसें ले रहा था। बाबर के आक्रमण के समय दिल्ली की गद्दी पर इब्राहिम लोदी जैसे अयोग्य शासक का राज्य था, अधिकार था। वह एक अयोग्य सेनापति था। वह हठी, दम्भी, निर्दयी, अभिमानी और अदूरदर्शी भी था। इन दुर्बलताओं के कारण उसने अपने रिश्तेदारों एवं अन्य अफगान सरदारों को अपना विरोधी बना लिया था। अंत में पंजाब के सूबेदार दौलत खां ने और साथ ही इब्राहिम के चाचा आलम खां तथा मेवाड़ के राणा सांगा ने अपनी अपनी व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति हेतु पूरा करने हेतु बाबर को भारत पर आक्रमण करने का निमंत्रण दिया। इससे बाबर का साहस बहुत बढ़ गया और उसने भारत पर प्रबल आक्रमण कर दिया। बाबर के द्वारा भारत पर आक्रमण करने का धार्मिक कारण भी था। वह तैमूर लंग व चंगेज खां का वंशज था और उन्हीं की भांति वह कट्टर धर्मावलंबी भी था। वह भारत में इस्लाम का प्रसार करना चाहता था और इसीलिए जो है उसने आक्रमण किया। एक कारण आर्थिक भी था। बाबर को ये पता था कि विस्तृत राज्य प्राप्त करने के अलावा भारत विजय से एक महान लाभ यह भी है कि यहाँ सोने की शिलाओं और सिक्कों का बाहुल्य है। डॉक्टर एस आर शर्मा लिखते हैं कि इसलिए काबुल विजय के बाद उसको रसद की आवश्यकता हुई तो उसने हिंदुस्तान की ओर लोभपूर्ण दृष्टि से देखा। यानी बाबर द्वारा भारत पर आक्रमण करने का एक अन्य महत्वपूर्ण कारण आर्थिक आवश्यकताएँ भी थी। इसके अलावा कुछ सैनिक कारण भी रहे, जैसे सैनिक दृष्टि से भारत उस समय खोखला हो चुका था। भारत, भारतीयों की युद्ध प्रणाली पुरानी व दोषपूर्ण थी और उनका सैन्य संगठन भी दयनीय था। डॉक्टर ए एल श्रीवास्तव कहते हैं कि लोधी सुल्तानों के अंतर्गत दिल्ली की फौज का संगठन एक सुसंगठित राष्ट्रीय सेना के रूप में न रहकर सांप्रदायिक ढंग से हुआ था। भारत की सैनिक दुर्बलता ने भी बाबर को भारत पर आक्रमण हेतु प्रोत्साहित किया। उपरोक्त कारणों से विद्यार्थियों, बाबर जो है प्रेरित हुआ कि वह भारत पर आक्रमण करे और अपना साम्राज्य यहाँ पर स्थापित करे। अब मैं आपको बताना चाहूँगी कि पानीपत युद्ध के परिणाम क्या निकले। विद्यार्थियों, पानीपत का युद्ध भारत के महत्वपूर्ण युद्धों में अपना विशिष्ट स्थान रखता है। आप तो ये जानते होंगे कि पानीपत के तीन युद्ध हुए हैं और ये पानीपत का पहला युद्ध था जो 1526 में लड़ा गया। यह युद्ध सन सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी के प्लासी के युद्ध की तरह ही निर्णायक था। इस युद्ध ने भारत में मुगल शासन का द्वार खोल दिया, ये कहना है डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद का। पानीपत का युद्ध मध्यकालीन भारतीय इतिहास की युगांतरकारी घटना है, यानी इसने एक युग परिवर्तन किया, एक युग का अंत करके नए युग की शुरुआत की। इसने दिल्ली सल्तनत के स्वरूप को पूरी तरह बदल दिया। कुछ लोग ये समझते थे कि इब्राहिम को पराजित कर बाबर काबुल लौट जाएगा, लेकिन उनकी आशाओं पर विद्यार्थियों इस घटना से तुषारापात हो गया। राणा सांगा भारत में एक हिंदू साम्राज्य की स्थापना का स्वप्न देख रहा था, उसके सपने भी टूटकर बिखर गए। अब भारत में न तो अफगान अपनी शक्ति की स्थापना कर सकते थे और न राजपूत हिंदू साम्राज्य की स्थापना कर सकते थे।
मुगल साम्राज्य अब एक वास्तविकता हो गया था। इन दृष्टिकोणों से पानीपत का प्रथम युद्ध निर्णायक कहा जा सकता है। इस युद्ध का एक और परिणाम था कि भारत में लोधी वंश की समाप्ति हो गई तथा दिल्ली में मुगल वंश की स्थापना हुई। पानीपत के प्रथम युद्ध में लोधी सम्राट इब्राहिम लोधी मारा गया था। पानीपत ने भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना की। इस महान प्रयत्नों के परिणाम स्वरूप देश एक शक्ति के हाथ से निकलकर दूसरी शक्ति के हाथ में चला गया। जिस प्रकार प्लासी में क्लाइव की विजय का भारत में ब्रिटिश शासन की स्थापना में महान महत्व है, उसी प्रकार पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर की विजय का मुगल साम्राज्य की स्थापना में विशिष्ट महत्व है, ये कहना है डॉक्टर वी डी महाजन का। तुर्क अफगान राज्य या दिल्ली सल्तनत के अवशेष पर मुगल राजवंश की स्थापना की गई, जो लगभग 225 वर्षों तक कायम रहा। मुगल राजवंश द्वारा देश को श्रेष्ठ, सुयोग्य एवं सफल शासक प्राप्त हुए, जिनके अधिकार में देश को एक यौगिक संस्कृति के विकास के नवीन प्रयोग शुरू करने का मौका मिला। इस युद्ध का एक अन्य महत्वपूर्ण परिणाम था लोधियों की शक्ति समाप्त होना। पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी की पराजय ने लोधियों की सैन्य शक्ति को पूरी तरह छिन्न भिन्न कर दिया। बाबर लिखता है कि आगरा पहुंचकर हमें ज्ञात हुआ कि हिंदुस्तान के निवासियों की गणना के अनुसार चालीस हज़ार अथवा पचास हज़ार व्यक्ति मारे गए। ये इस युद्ध की भयावहता को दर्शाता है। डॉक्टर आर पी त्रिपाठी भी कहते हैं कि इसने लोधी वंश के भाग्य को उसी प्रकार समाप्त कर दिया जिस प्रकार उसके पूर्वज तैमूर ने तुगलक वंश के भाग्य को समाप्त किया था। इतिहासकार लेनपुल भी लिखता है कि दिल्ली के अफगानों के लिए पानीपत का युद्ध विनाशकारी साबित हुआ। इसने उनके साम्राज्य का अंत कर दिया तथा शक्ति का अवसान कर दिया। वहीं बाबर की इस विजय का एक परिणाम ये निकला कि बाबर की महत्वाकांक्षा व साम्राज्यवादी हित उसके पूरे हुए और उसकी जो इधर उधर भटकने के दिन थे वो अब समाप्त हो गए। अभी तक बाबर के मध्य एशिया में जब तक रहा, उसे अपने जीवन व राज्य की सुरक्षा के लिए निरंतर संघर्ष करना पड़ा। किंतु इस युद्ध में विजय के बाद बाबर दिल्ली व आगरा का स्वामी बन गया और उसकी चिंताएँ कम हो गई। इसी संदर्भ में इतिहासकार रशब्रुक विलियम ने ठीक लिखा है कि ये ठीक है कि बाबर के इधर उधर भटकने के दिन समाप्त हो गए थे और अब उसे अपने प्राणों की रक्षा के लिए अथवा सिंहासन को सुरक्षित रखने के लिए चिंतित होने की आवश्यकता नहीं थी। उसे तो अब राज्य विस्तार के लिए युद्ध योजनाओं में शक्ति लगानी थी।
साथ ही इस विजय से बाबर के गौरव में भी वृद्धि हुई। अब मध्य एशिया में दर दर भटकने वाला बाबर या शतरंज का बादशाह न रहकर भारत में स्थायी मुगल साम्राज्य का संस्थापक बन गया। इस विषय में डॉक्टर स्मिथ कहते हैं कि वह अपने समय का एशिया का महान प्रतिभाशाली राजा था तथा भारत के सम्राटों में वह एक उच्च स्थान के योग्य था। बाबर को इस विजय से आर्थिक लाभ भी हुआ। युद्ध के परिणाम स्वरूप उसे लूट में बहुत सारे धन की प्राप्ति हुई। इस धन को बाबर ने अपने सैनिक अधिकारियों, संबंधियों यानी रिश्तेदारों और नौकर चाकरों में बांट दिया। लोगों को अपने सा, जो साथी लोग थे, परिवार के लोग थे, उसको उन्होंने उसने जागीरें दी और पुरस्कार भी प्रदान किए और परिणाम ये निकला कि लोग अब उसके जो है भक्त बन गए। डॉक्टर आर पी त्रिपाठी कहते हैं कि बाबर ने जो धन दिल्ली व आगरा से प्राप्त किया था, उसमें से बहुत सा धन उसने अपने सैनिकों को दे दिया। वह समरकंद, इराक, खुरासान व काशगर में स्थित संबंधियों को तथा समरकंद, खुरासान, मक्का व मदीना के पवित्र आदमियों को भी भेंट चढ़ाना नहीं भूला। इस प्रकार पानीपत विजय ने बाबर की दयनीय आर्थिक स्थिति को बदल दिया। इस युद्ध के कुछ सैनिक परिणाम भी निकले और ये काफ़ी महत्वपूर्ण थे। विद्यार्थियों, जैसा कि हमने पहले अभी बताया था कि युद्ध की दो विपरीत पद्धतियों में था और बाबर की जो विजय थी उसका मुख्य कारण ये था कि वह युद्ध में प्रवीण था और उसने कुशल सेनापतित्व किया था। मुगलों ने इस युद्ध में तोपखाने और तुलुगमा विधि का सफल प्रयोग किया था। यह पहला अवसर था जब किसी भी भारतीय युद्ध में इनका प्रयोग हुआ हो। विद्यार्थियों, आप जब भी कोई प्रतियोगी परीक्षा देते हैं तो बहुत सी बारी पूछा जाता है कि भारत में तोपखाने का प्रयोग कब किया गया, किसके द्वारा किया गया, तो उत्तर होगा पानीपत का प्रथम युद्ध और बाबर के द्वारा किया गया। तो भारतीय युद्ध में पहली बार इसका प्रयोग हुआ। भारतवासियों ने भी इस बात को अब स्वीकार कर लिया कि प्राचीन युद्ध विधियों से विजय प्राप्त नहीं की जा सकती है और उन्होंने भी बाबर द्वारा प्रचलित युद्ध प्रणालियों को अपनाना प्रारंभ किया। तोपों व बंदूकों का प्रयोग होने लगा, रथों के स्थान पर गतिशील घुड़सवारों का प्रयोग होने लगा। तत् इस प्रकार इस देश में युद्ध का रूप और स्तर बदल गया। बाबर की विजय का एक परिणाम था कि उत्तर भारत विजय का रास्ता साफ होना, मार्ग प्रशस्त होना। इस विजय के एक साल बाद ही बाबर ने राणा सांगा को युद्ध से युद्ध करना पड़ा उसे, जो उस समय उत्तर भारत का एक शक्तिशाली राजा था। पानीपत के मैदान में बाबर की विजय ने उसकी आर्थिक व जन अवस्था को सुधार दिया। परिणामतः वह राणा सांगा का सामना करने में समर्थ हुआ। यदि वे पानीपत के युद्ध में ही नहीं जीतता तो शेष भारत पर उसकी विजय संभव ही नहीं थी। यानी पानीपत की विजय ने उसे भारत के अन्य क्षेत्रों को जीतने का रास्ता उसके लिए साफ कर दिया। बाबर का जो ये विजय थी, उसका एक महत्वपूर्ण परिणाम ये था कि भारतीय सभ्यता और संस्कृति में महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए। और इस युद्ध से भारत में हिंदू और मुगल संस्कृति व सभ्यता के समन्वय से नई सभ्यता का उदय हुआ। तुर्क अफगान शासकों की तुलना में मुगल उदार, मानवीय एवं संस्कृति के पोषक थे। मुगल काल में भारत में ईरानी संस्कृति का आगमन हुआ। निर्दयता व धर्मांधता के स्थान पर मानवीय और धार्मिक उदारता का युग शुरू हुआ। ईरानी कला व भारतीय कला के संगम ने कला को नया आयाम प्रदान किया तथा ईरानी साहित्य के प्रभाव से यहाँ नई नवीन साहित्य का सृजन भी हुआ। शक्तिशाली मुगल सम्राटों के शासन में शांति व सुव्यवस्था कायम रही। देश की सामाजिक, धार्मिक एवं आर्थिक व्यवस्थाओं में लाभदायक परिवर्तन दिखलाई पड़े। कला, साहित्य, ज्ञान, विज्ञान आदि के क्षेत्रों में भारत ने आशातीत उन्नति की। अब भारत आंतरिक एवं बाह्य दृष्टिकोणों से काफ़ी शक्तिशाली हो गया था। तो इस प्रकार विद्यार्थियों, हमने देखा कि मुगल साम्राज्य की स्थापना में बाबर का जो योगदान है, उसमें पानीपत का युद्ध के क्या कारण थे, क्या घटनाक्रम था और क्या परिणाम निकले। आशा करती हूँ कि आपको ये जो है विषय समझ में आया होगा। आपके सुझाव सादर आमंत्रित है। धन्यवाद।